दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ministry Of Railway की तरफ से आपकी अलग अलग पोजीशंस पर वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांच वाले अप्लाई कर पाएंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका RITES LTD की तरफ से निकाला गया है। ये आपकी एक नवरत्न कंपनी है, Ministry Of Railway में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। तो यहाँ पर आपकी अलग अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। यहाँ पर बी बी टेक वाले एलिजिबल रहेंगे। इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। टोटल यहाँ पर आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्लानिंग इंजीनियर Civil के लिए और दूसरी वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सेफ्टी इंजीनियर के लिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्लानिंग इंजीनियर Civil के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने फुल टाइम में बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सेफ्टी इंजीनियर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने फुल टाइम में बी बी टेक किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में और उसके बाद में आपने डिप्लोमा या फिर डिग्री की है इंडस्ट्रियल सेफ्टी में और इसके साथ ही मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर रहने वाला है और सैलरी यहाँ पर आपको लगभग पचास हज़ार रुपये प्रति मंथ मिल जाएगी। इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आप लोगों से यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं मांगी गई है। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहने वाला है। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं छः जनवरी से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी उन्नीस जनवरी रहेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को अपना एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करना है। उसके बाद में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको पहुँच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। इंटरव्यू यहाँ पर आपका अट्ठारह, उन्नीस और बीस जनवरी को होने वाला है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में, आप इन पोस्टों के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप इनकी नियरेस्ट लोकेशन में आते हैं, आप ये इंटरव्यू दे सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।